जुसके भी मन में ये doubt चल रहा है कि हम Asia Cup जीतेंगे क्या, हम World Cup जीतेंगे क्या, तो ठहरिए जरा आप अपने सारे सवालों पर विराम लगाईए, क्योंकि टीम एडिया के कप्तान ने कह दिया है, ये आश्वासन दे दिया है, कि हम जो है 100 नहीं, 200% Asia Cup 2013 जो है, वो जीतने वा रती भर का भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हम तो है अपनी मस्ती में, और हम जो है Asia Cup 2023 जीतने वाले, तो किस कप्तान ने, मतलब आप लिटीम इडिया के कप्तान ने कहा है, बट कप्तान ने किस उफलक्ष में ये चीज कही है, और कहां पर ये चीज कही है, क्योंकि प्र कप्तान टीमिडिया के कप्तान रोहित शर्मा बंगलॉर के लिए रवाना हो चुके हैं साथी साथ वे राच कुली भी रवाना हो चुके हैं हारदिक पाडिया भी रवाना हो चुके हैं क्योंकि आप जानते हैं, और 39 अगस्त तक कैम्प लगने वाला है, यानि हम रखनेख कि Asia Cup की तयारी के लिए जो कसरत होगी जो महनत होगी वो सारी NCA में आपको देखने को मिलेगी 29 तारीक तक जो कि बैंगलॉर के बैंगलॉर में होने वाला है अब वहां के जब कप्तान रवाना हुए यानि रोईच शर्मा रवाना हुए तो एरपोर्ट पर उनको पकड़ लि कीजिए हम लोग Asia Cup जरूर जीत रहे हैं उन्होंने का हां हां हम Asia Cubs जीतेंगे तो एक बहुत ही बड़ी रिलीफ है बहुत ही बहुत ही बड़ी राहत की सांस सभी भारतियों ने लिए होगी क्योंकि हमारी अगर टीम इतनी confident नजर आ रही है तो एर हमें भी थोड़ा सा confidence announcement हुआ है तब से बहुत जादा चीजे चल रही है कि ऐसी कैसी टीम से जीतेंगे यह कैसा squad बना दिया है चहल को क्यों नहीं रखाया और श्विन को क्यों नहीं रखाया बहुत सारे confusions पैदा हो रहे हैं लेकिन आभी सब confusions पे पानी फेर दिया रोहिच चर्मा ने और बताय है कि इसी squad के साथ इसी team के साथ हम लोग एश्याकब 2023 जीतने वाले हैं अब आप बताईए आपकी क्या राया है क्या लग रहा है कि confidence लग रहा है रहा रहा है रोहिच चर्मा की बातों से confidence आया आप में भी आपको भी लग रहा है कि यह squad यह 17 खिलाडियों का squad हमें एश्याक कब 2023 सुझ जुताएगा या नहीं कमेंट्स करकर जोज बताईए और अ कर दो